रामनवमी का त्यौहार हर साल मार्च व अप्रैल महीने में मनाया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं रामनवमी का इतिहास क्या है? रामनवमी का त्यौहार पिछले कई हजारों वर्षों से क्यों मनाया जा रहा है? अगर नहीं तो आइए आज के इस वीडियो में हम आपको रामनवमी के इतिहास के बारे में बताएं। रामनवमी का पर्व चैत्र शुक्ल की नवमी को मनाया जाता है। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार इस दिन भगवान श्री राम का जन्म हुआ था। शास्त्रों में लिखा गया है कि रावण के अत्याचारों को समाप्त करने तथा धर्म की पुनः स्थापना हेतु भगवान विष्णु ने मृत्यु लोक में श्री राम के रूप में चैत्र शुक्ल की नवमी के दिन पुनर्वसु नक्षत्र तथा कर्क लग्न में कौशल्या की कोख से राजा दशरथ के घर में अवतार लिया था। रामनवमी एक धार्मिक और पारंपरिक त्योहार है जो हिंदू धर्म के लोगों के द्वारा पूरे उत्साह के साथ हर वर्ष मनाया जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार यह त्योहार हर वर्ष चैत्र मास के शुक्ल पक्ष को पड़ता है, इसलिए ही इसे चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की नवमी भी कहा जाता है, जो नौ दिन लंबे चैत्र नवरात्रि के त्योहार के साथ समाप्त होती है। रामनवमी की कथा। महाकाव्य Ramayan के अनुसार Ayodhya के राजा दशरथ की तीन रानियां कौशल्या, सुमित्रा व कैकेयी थी। परंतु बहुत समय तक कोई भी राजा दशरथ को संतान का सुख प्रदान न कर पाई, जिससे राजा दशरथ बहुत परेशान रहते थे। पुत्र प्राप्ति के लिए राजा दशरथ को ऋषि वशिष्ठ ने पुत्रकामेष्टि यज्ञ कराने को विचार दिया। इसके पश्चात राजा दशरथ ने महर्षि ऋषया शरुंगा से यज्ञ करावाया। यज्ञ समाप्ति के बाद महर्षि ने दशरथ की तीनों पत्नियों को एक एक कटोरी खीर खाने को दी। खीर खाने के कुछ महीनों बाद ही तीनों रानियां गर्भवती हो गई। ठीक नौ महीनों बाद राजा दशरथ की सबसे बड़ी रानी कौशल्या ने श्रीराम को, जो भगवान विष्णु के सातवें अवतार थे, कैकेयी ने भरत को और सुमित्रा ने जुड़वां बेटों लक्ष्मण और शत्रुघ्न को जन्म दिया। भगवान राम ने अपने भक्तों को दुष्टों के प्रहार से बचाया था। उन्होंने रावण सहित सभी राक्षसों का सर्वनाश करने के द्वारा पूरी धरती से अधर्म का नाश करके पृथ्वी पर धर्म को स्थापित किया। Ayodhya के निवासी अपने नए राजा से बहुत खुश रहते थे, इसलिए उन्होंने अपने राजा का जन्मदिन हर वर्ष रामनवमी के रूप में बहुत अधिक उत्साह और आनंद के साथ मनाना शुरू कर दिया, जो आज एक परंपरा है। रामनवमी धार्मिक रूप से पूरे भारत में हिंदू धर्म के लोगों के द्वारा मनाया। रामनवमी का महत्व। यह त्योहार का उत्सव बुरी शक्तियों पर अच्छाई की विजय को और अधर्म के बाद धर्म की स्थापना को प्रदर्शित करता है। रामनवमी का त्योहार प्रातःकाल में हिंदू देवता सूर्य को जल अर्पण करने के साथ आरंभ होता है। लोगों का विश्वास है कि भगवान राम के पूर्वज सूर्य थे। लोग पूरे दिन भक्तिमय भजनों को गाने में शामिल होने के साथ ही बहुत सी हिंदू धार्मिक पुस्तकों का पाठ करते और सुनते हैं।
इस समारोह के आयोजन पर धार्मिक लोगों या समुदायों के द्वारा वैदिक मंत्रों का जाप किया जाता है। इस दिन उपवास रखना शरीर और मन को शुद्ध रखने का एक अन्य महत्वपूर्ण तरीका है। कुछ स्थानों पर लोग धार्मिक और सांस्कृतिक उत्सव रामलीला का आयोजन लोगों के सामने भगवान राम के जीवन के इतिहास को बताने के लिए करते हैं। लोग नाटकीय रूप में भगवान राम के जीवन के पूरे इतिहास को बताते हैं। रामनवमी के पर्व की रथ यात्रा का पारंपरिक और भव्य शोभायात्रा शांतिपूर्ण राम राज्य को प्रदर्शित करने का सबसे अच्छा तरीका है, जिसमें लोग भगवान राम, माता सीता, लक्ष्मण और हनुमान की प्रतिमाओं को अच्छे ढंग से सजाते हैं और फिर गलियों में शोभायात्रा निकालते हैं। आमतौर पर लोग शरीर और आत्मा की पूरी तरह से शुद्धि की मान्यता के साथ Ayodhya की पवित्र सरयू नदी में स्नान करते हैं। रामनवमी सबसे महत्वपूर्ण हिंदू त्योहारों में से एक है। हर साल इस दिन को भगवान राम के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। यह पर्व भारत में श्रद्धा और आस्था के साथ मनाया जाता है। रामनवमी के दिन ही चैत्र नवरात्र की समाप्ति भी हो जाती है। राम भगवान विष्णु के सबसे पुराने अवतारों में से एक है, जो एक मानव रूप है। भगवान राम का जन्म मध्याह्न काल में व्याप्त नवमी तिथि को पुष्य नक्षत्र में हुआ था। चैत्र के महीने के नौवें दिन राम नवमी का उत्सव पृथ्वी पर परमात्मा शक्ति के होने का प्रतीक है। राम नवमी का उत्सव धर्म की शक्ति की महिमा, अच्छे और बुरे के बीच शाश्वत संघर्ष को दर्शाता है। रामनवमी का दिन सूर्य की प्रार्थना करने के साथ शुरू होता है। सूर्य शक्ति का प्रतीक है और हिंदू धर्म के अनुसार सूर्य को राम का पूर्वज माना जाता है, इसलिए उस दिन की शुरुआत में सूर्य को प्रार्थना करने का उद्देश्य सर्वोच्च शक्ति का आशीर्वाद प्राप्त करना होता है। Ayodhya में रामनवमी उत्सव भगवान राम के जन्मस्थान उल्लेखनीय है। जन्मभूमि Ayodhya में यह पर्व बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। वहां सरयू नदी में स्नान करके सभी भक्त भगवान श्री राम जी का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। रामनवमी से पहले आठ दिन का उपवास किया जाता है। रामनवमी का पूजन शुद्ध और सात्विक रूप से भक्तों के लिए विशेष महत्व रखता है। इस दिन प्रातःकाल स्नान इत्यादि से निवृत्त हो भगवान राम का स्मरण करते हुए भक्त लोग व्रत एवं उपवास का पालन करते हैं। इस दिन लोग उपवास करके भजन कीर्तन से भगवान राम को याद करते हैं। इसके साथ ही साथ भंडारे और प्रसाद को भक्तों के समक्ष वितरित किया जाता है।
भगवान राम का संपूर्ण जीवन ही लोक कल्याण को समर्पित रहा। उनकी कथा को सुन भक्तगण भाव विभोर हो जाते हैं व प्रभु के भजनों को भजते हुए रामनवमी का पर्व मनाते हैं। रामनवमी के पर्व के साथ ही माँ दुर्गा के नवरात्रों का समापन भी जुड़ा है। इस तथ्य से हमें ज्ञात होता है कि भगवान श्री राम जी ने भी देवी दुर्गा की पूजा की थी और उनके द्वारा की गई शक्ति पूजा ने उन्हें धर्म युद्ध विजय प्रदान की। इस प्रकार इन दो महत्वपूर्ण त्योहारों का एक साथ होना पर्व की महत्ता को और भी अधिक बढ़ा देता है। कहा जाता है कि इसी दिन गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना का आरंभ भी किया था। राम जन्म की पांच रोचक घटनाएं। भगवान प्रभु श्री राम का जन्म वाल्मीकि कृत Ramayan के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नवमी को हुआ था। आइए जानते हैं जन्म की पांच रोचक घटनाएं। राजा दशरथ ने किया था पुत्रेष्टि यज्ञ। रामचरितमानस के बालकांड के अनुसार राजा दशरथ ने पुत्र की कामना से पुत्रेष्टि यज्ञ किया था। वशिष्ठ जी ने श्रृंगी ऋषि को बुलवाया और उनसे शुभ पुत्र कामेष्टि यज्ञ कराया। इस यज्ञ के बाद कौशल्या आदि प्रिय रानियों को पुत्र प्राप्त हुए। शुभ योग में हुआ जन्म। योग, लग्न, ग्रह, वार और तिथि सभी अनुकूल हो गए तब श्रीराम का जन्म हुआ। पवित्र चैत्र का महीना था, नवमी तिथि थी। शुक्ल पक्ष और भगवान का प्रिय मुहूर्त था। दोपहर का समय था, न बहुत सर्दी थी, न धूप गर्मी थी। चारों ओर मौसम खुशनुमा हो गया। वह पवित्र समय सब लोगों को शांति देने वाला था। जन्म होते ही जड़ और चेतन सब हर्ष से भर गए। शीतल, मंद और सुगंधित पवन बह रहा था। देवता हर्षित थे और संतों के मन में बड़ा चाव था। वन फूले हुए थे, पर्वतों के समूह मणियों से जगमगा रहे थे और सारी नदियां अमृत की धारा बहा रही थी। देवता उपस्थित हुए। जन्म लेते ही ब्रह्मा जी समेत सारे देवता विमान सजा सजाकर पहुंचे। निर्मल आकाश देवताओं के समूहों से भर गया। गंधर्वों के दल गुणों का गान करने लगे। सभी देवता राम लला को देखने पहुंचे। नगर में हुआ हर्ष व्याप्त। राजा दशरथ ने नांदीमुख श्राद्ध करके सब जातकर्म संस्कार आदि किए और द्विजों को सोना, गो, वस्त्र और मणियों का दान दिया। संपूर्ण नगर में हर्ष व्याप्त हो गया। ध्वजा, पताका और तोरणों से नगर छा गया। जिस प्रकार से वह सजाया गया, चारों ओर खुशियां ही खुशियां थीं। घर घर मंगलमय बधावा बजने लगा। नगर के स्त्री पुरुषों के झुंड के झुंड जहां तहां आनंदमग्न हो रहे हैं। राम से भी बड़ा है राम का नाम। राम सिर्फ एक नाम नहीं है और न ही सिर्फ एक मानव। राम परम शक्ति है। प्रभु श्री राम के द्रोहियों को शायद ही यह मालूम है कि वे अपने आसपास नर्क का निर्माण कर रहे हैं। इसीलिए यह चिंता छोड़ दो कि कौन प्रभु श्री राम का अपमान करता है और कौन सुनता है।
कौन जपता है और कौन नहीं जपता है। Ram से भी बड़ा Ram का नाम। कहते हैं कि प्रभु श्री Ram का नाम Ram से भी बड़ा है। Ram Ram जपने से कई लोगों को मोक्ष प्राप्त हो गया। Ram एक महामंत्र है, जिसे हनुमान ही नहीं भगवान शिव भी जपते हैं। Ram से पहले भी Ram का नाम था। प्राचीन काल में Ram ईश्वर के लिए संबोधित होता था। Ram या मार। Ram का उल्टा होता है म अ र अर्थात मार। मार बौद्ध धर्म का शब्द है। मार का अर्थ है इंद्रियों के सुख में ही रत रहने वाला और दूसरा आंधी या तूफान। Ram को छोड़कर जो व्यक्ति अन्य विषयों में मन को रमाता है, मार उसे वैसे ही गिरा देती है जैसे सूखे वृक्षों को आंधियां। Ram नाम कहने का अर्थ, एक बार Ram कहा तो संबोधन हुआ। राजस्थान में कहते हैं Ram सा। आपके सारे दुख हरने वाला सिर्फ एकमात्र नाम है, हे Ram. उद्धरण। दो बार Ram कहा तो अभिवादन हुआ। उत्तर भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में कहते हैं Ram Ram. तीन बार Ram कहा तो संवेदना हुई, जैसे ये क्या हुआ Ram Ram Ram. उद्धरण। चार बार Ram कहा तो भजन हुआ। तारणहार Ram का नाम। Ram का नाम जपने वाले कई संत और कवि हुए हैं, जैसे कबीरदास, तुलसीदास, रामानंद, नाभादास, स्वामी अग्रदास, प्राणचंद चौहान, केशवदास, रैदास या रविदास, दादूदयाल, सुंदरदास, मलूकदास, समर्थ रामदास आदि। श्री Ram श्री Ram जपते हुए असंख्य साधु संत मुक्ति को प्राप्त हो गए हैं। जीवन रक्षक नाम। प्रभु श्री Ram नाम के उच्चारण से जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। जो लोग ध्वनि विज्ञान से परिचित हैं वे जानते हैं कि Ram शब्द की महिमा अपरंपार है। जब हम Ram कहते हैं तो हवा या रेत पर एक विशेष आकृति का निर्माण होता है। उसी तरह चित्त में भी विशेष लय आने लगती है। जब व्यक्ति लगातार Ram जप करता रहता है तो रोम रोम में प्रभु श्री Ram बस जाते हैं। उसके आसपास सुरक्षा का एक मंडल बनना तय समझो। प्रभु श्री Ram के नाम का असर जबरदस्त होता है। हरि अनंत है, उनका कोई पार नहीं पा सकता और उनकी कथा भी अनंत है। सब संत लोग उसे बहुत प्रकार से कहते सुनते हैं। रामचंद्र के सुंदर चरित्र करोड़ों कल्पों में।